खब ग्रिश है ख्रिश्ण खु को मतलों का मतलब सुनने में तो एक जैसा ही लगता है लेकिन के थोड़ी सी salient difference है, want to मतलब होता है, या फिर जब हम लगाते हैं जब हम किसी चीज को करना चाहते हैं लेकिन वो जरूरी नहीं है but have to का इस्तमाल हम तब करते हैं जब वो चीज बहुत जरूरी है और हमें करना ही पड़ेगा, मतलब वो necessary है need है हमें उसकी example के तौर पे I want to watch televisions, I want to eat chocolate जरूरी नहीं कि मैं chocolate का, बट खाना चाहती हूँ but I want to go to office नहीं, I have to go to office मुझे आफिस जाना होगा या पढ़ रहा है बस इतना साही difference है जब किसी चीज को हम मजबूरी में करते हैं फिर हमें उसकी need होती है यह necessary होता है तो have to लगाईए लेकिन जब कोई चीज हम करना चाहते हैं बट सरूरी नहीं है दिल से चाहते हैं तो want to का इस्तिवाल कीजिए that's all तो कृष्णा, अगर हमने कुछ नया सीखा है तो क्या करें? life and follow thank you